ये फ़ीड आपको कमर्शियली बिल्कुल अवेलेबल नहीं होगी। मार्केट में इस तरह का कोई भी कमर्शियल ब्रांड अवेलेबल नहीं है जो कि कोयल की बटेर की स्पेशल फ़ीड बनाता हो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, सेफ़ होंगे, हेल्दी होंगे। तो वेलकम है जी एक ब्रांड न्यू वीडियो में। तो यार जैसा कि आपने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कोयल फार्मूलेशंस के ऊपर, यानी जो लोग कोयल्स की बटेर की फ़ार्मिंग कर रहे हैं उसमें जो फीड का इस्तेमाल किया जाता है उसकी फार्मूलेशंस के ऊपर। तो ये वीडियो उन फार्मर्स के लिए बहुत ज़रूरी होगी जो कि बटेर की फ़ार्मिंग कर रहे हैं या गोश्त के पर्पज़ के लिए, या फिर उनसे अंडे लेके चूज़े हैच करवाते हैं या फिर अंडे सेल करते हैं। तो आज की वीडियो उन सब फार्मर्स के लिए बहुत ज़रूरी होगी जो कि बटेर की फ़ार्मिंग कर रहे हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यार बटेर की फ़ार्मिंग एक ऐसा सेक्टर है जो बहुत तेज़ी से डेवलप कर रहा है। ख़ास तौर पे इन मौसम में जब सर्दियाँ आने वाली होती हैं, ये मौसम पीक पकड़ चुका होता है बटेर फ़ार्मिंग की तरफ। जो बटेर के फार्मर्स हैं, जैसा कि मैंने पहले भी बताया, वो दो किस्म की फ़ार्मिंग कर रहे हैं। या तो बटेर को पौने दो सौ ग्राम, एक सौ सत्तर ग्राम, दो सौ ग्राम का वज़न करा के उसको गोश्त के पर्पज़ के लिए सेल कर देते हैं और इन मौसम में बटेर को खाया भी शौक़ से जाता है। और जो दूसरी किस्म की फ़ार्मिंग है, इनसे अंडा लेके बच्चा भी हैच किया जाता है, एक दिन का चूज़ा भी इनसे हैच किया जाता है। उसके लिए डेढ़ सौ, एक सौ साठ ग्राम का वज़न करके उससे जो अंडा निकाला जाता है ब्रीडर के साथ मिक्स करके, उससे फिर चूज़ा हैच किया जाता है। तो ये दो किस्म की फ़ार्मिंग है। पिछले कुछ दिनों से बहुत से दोस्त मुझसे इस हवाले से कांटेक्ट में थे कि बटेर की जो फ़ीड है, क्योंकि वो जब बाज़ार से परचेज़ करते हैं इसकी कोई स्पेसिफिक ब्रांड नहीं है जो कि सिर्फ बटेर की फ़ीड बना रहा हो। तो मैंने सोचा इस पर थोड़ी वर्किंग करके आप सबके आगे कुछ फार्मूलेशंस रखता हूँ ताकि उन दोस्तों को हेल्प हो सके जो कि बटेर की फ़ार्मिंग कर रहे हैं। तो हम ऐसा करेंगे कि बटेर की जो फीड फार्मूलेशंस है वो तीन सेक्टर्स में होती हैं। पहले चूज़े की फीड होती है, फिर ग्रोइंग स्टेज की फीड होती है, एंड वाली फीड प्रोडक्शन के फेज़ की होती है। स्टार्टर, ग्रोअर और प्रोडक्शन का फेज़। तो ये तीन किस्म की फार्मूलेशंस होती हैं, स्टार्टर, ग्रोअर और प्रोडक्शन। ये तीन फेजेस होते हैं जो कि बटेर फार्मिंग में इस्तेमाल की जाती है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्टार्टर फीड के ऊपर कि जो स्टार्टर वेरिएंट है इसका बटेर फार्मिंग का, उसमें कौन कौन से रॉ मटेरियल्स का इस्तेमाल किया जाता है, कितनी मिकदार में कौन सी चीज़ डालनी है कि एक हेल्दी स्टार्टर फार्मूलेशन बटेर फार्मिंग के लिए तैयार हो सके। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए चलते हैं फार्मूलेशन की तरफ। तो ये जो फार्मूलेशन आप लोग अपने सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये बटेर फार्मिंग की, कोयल फार्मिंग की स्टार्टर फीड फार्मूलेशन है जो कि गालिबन पहले दो हफ्ते तक दी, दी जाती है। हमारा जो टारगेट वेट होता है वो होता है साठ से सत्तर ग्राम का। जब हमें ये अचीव हो जाता है तो हम चूज़े को शिफ्ट कर देते हैं ग्रोअर फीड के ऊपर।
दो हफ़्ते तक 60 से 70 ग्राम के वज़न तक हम जो बटेर का चूज़ा होता है उसको हम स्टार्टर फ़ीड ही देते हैं। तो आइए डिस्कस कर लेते हैं कि स्टार्टर फ़ीड में कौन कौन से रॉ मटेरियल्स हैं और उनकी रेशो क्या रखी हुई है। सबसे जो पहला रॉ मटेरियल है जो कि एक ज़्यादा मिकदार में डाला जाता है वो है मकई। मकई इसमें 628 किलो डाली गई है। याद रहे ये हज़ार के जी का फ़ीड फार्मूला है, यानी एक वक्त में आप इससे 20 बैग्स की फ़ीड बना सकते हैं, 50 के जी का बैग। सेकंड नंबर पर जो रॉ मटेरियल है, रॉ मटेरियल है वो है सोयाबीन मील। सोयाबीन मील इसमें 215 के जी ऐड किया हुआ है। सोयाबीन मील एक बहुत रिच सोर्स है प्रोटीन का और ये प्लांट ओरिजिन है। उसके बाद इसमें दो किस्म के एनिमल प्रोटीन्स ऐड किए गए हैं। एक है फ़िश मील जो कि 60 के जी है और दूसरा है मीट मील जो कि 40 के जी है। मीट मील जो मुर्गी के बकायाजात होते हैं उससे एक मीट तैयार किया जाता है जिसको मीट मील कहा जाता है। याद रहे एक और बात कि जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है बटेर का वो जंगली जानवरों की तरह का है। जो जंगली परिंदे खुराक पसंद करते हैं ये भी वही मोड ऑफ न्यूट्रिशन पे चलते हैं, तो इसीलिए इनकी फीड में एनिमल प्रोटीन का होना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें जो मीट मील है वो 40 के जी ऐड किया हुआ है और कैनोला मील 45 के जी इसमें ऐड किया हुआ है। तो ये पांच रॉ मटेरियल्स का इस्तेमाल करके ये फार्मूला तैयार किया गया है। उसके बाद अगर मेडिकेशंस पे आ जाएँ तो प्रीमिक्स इसमें दो के जी ऐड किया हुआ है। प्रीमिक्स में multi minerals plus multi vitamins का कॉम्बिनेशन होता है। उसके बाद अमाइनो एसिड्स की बात कर ली जाए तो लाइसिन इसमें 3.35 के जी ऐड किया गया है और डी एल मेथायोनिन इसमें पॉइंट एट हंड्रेड ग्राम यानी 800 ग्राम इसमें हमने डी एल मेथायोनिन ऐड किया हुआ है। तो कोलिन क्लोराइड की बात कर ली जाए तो कोलिन क्लोराइड लिवर की हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी होता है, एज अ कैरियर ये काम करता है। और इसमें इस फार्मूलेशन में इसकी जो रेंज है वो डेढ़ किलो रखी हुई है, वन पॉइंट फाइव के जीज़। उसके बाद जो टॉक्सिन बाइंडर है एक के जी ऐड किया हुआ है। रिमेंबर टॉक्सिन बाइंडर हमेशा जब भी यूज़ करना है ये इंपोर्टेड ही यूज़ करना है। उसके बाद लिंकोमाइसिन इसमें 100 ग्राम ऐड किया हुआ है, क्योंकि हमने इसमें दो किस्म के एनिमल प्रोटीन्स का यूज़ किया हुआ है, फ़िश मील और मीट मील। तो जो बर्ड के गट हेल्थ है, जो उसकी इंटेस्टाइन्स की हेल्थ के लिए लिंकोमाइसिन 100 ग्राम ऐड किया हुआ है। इसके बाद सॉल्ट ऐड किया है सवा एक किलो और सोडा, मीठा सोडा दो किलो ऐड किया हुआ है। तो ये एक हज़ार के जी की फीड फार्मूलेशन है, यानी आप पचास के जी का बैग हो तो आपके एक वक्त में बीस बैग इससे बन सकेंगे। तो आए इसका आपको मैं प्रोफाइल दिखा दूँ, न्यूट्रिएंट प्रोफाइल इसमें क्या है। इसमें जो प्रोटीन है वो 22.1 परसेंट है, यानी 22 परसेंट से ऊपर की इसकी प्रोटीन है। इसमें जो एनर्जी का फैक्टर है वो 2883 किलो कैलोरीज इसमें एनर्जी है। अमाइनो एसिड इसमें हाई प्रोफाइल अमाइनो एसिड इस्तेमाल किया गया है, 1.29 परसेंट इसमें अमाइनो एसिड है और लाइसिन है। और अगर मेथायोनिन की बात कर ली जाए तो मेथायोनिन इसमें 0.44 परसेंट है। अगर मिनरल्स की बात कर ली जाए तो कैल्शियम इसमें 1.463 है, जो कि स्टैंडर्ड से माशाल्लाह ऊपर इस फार्मूले में रखा हुआ है। और जो अवेलेबल फास्फोरस है वो 0.6 परसेंट है।
फ़ैट और फाइबर की बात कर ली जाए तो fibre as a standard 3.4 percent रखा हुआ है और फ़ैट स्लाइटली हायर है 4.4 परसेंट ताकि ग्रोथ जल्दी हो सके। तो ये इन शॉर्ट एक अच्छा साफ़ सुथरा और हेल्दी फ़ीड फार्मूला है जो कि फार्मर्स, कोयल फार्मर्स जो हैं, जो फार्मर्स कोयल की प्रोडक्शन कर रहे हैं, उनके लिए बहुत यूज़फुल होगा जब अपनी फ़ीड खुद बनाएँगे। ये फ़ीड आपको कमर्शियली बिल्कुल अवेलेबल नहीं होगी, मार्केट में इस तरह का कोई भी कमर्शियल ब्रांड अवेलेबल नहीं है जो कि कोयल की बटेर की स्पेशल फ़ीड बनाता हो। तो ये फार्मूलेशन उन सब दोस्तों के लिए, उन सब भाइयों के लिए बहुत यूज़फुल रहेगी। उम्मीद है आपको Content पसंद आया होगा। अगर Content पसंद आया हो तो like, comment, share सब कीजिएगा और फैला दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Content के साथ। नेक्स्ट वीडियोस में हम इंशाल्लाह इसकी जो ग्रोअर फार्मूलेशन है और जो प्रोडक्शन फ़ीस की फार्मूलेशन है उस पर भी डिस्कस करेंगे, तो वो भी लाजमी देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।